stammering की प्रैक्टिस करते समय तीन तरह के लोग होते हैं। पहले जो कभी भी प्रैक्टिस नहीं करते, दूसरे जो कभी कभी प्रैक्टिस करते हैं, तीसरे जो हर दिन प्रैक्टिस करते हैं। आप किस कैटेगरी में आते हैं? इंटरनेट पर लोग अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं और शायद आप इससे कंफ्यूज हो रहे हैं। आप हर दिन कौन से प्रैक्टिस करते हैं, रीडिंग, योगा या ब्रीदिंग? अब आपके उनमें शायद दो सवाल आ रहे हैं, क्या मुझे प्रैक्टिस लाइफ टाइम करनी है या मुझे कितने दिनों या महीनों तक करनी है? बट दोस्तों मेरा सवाल कुछ और ही, क्या हमें stammering को Overcome करने के लिए प्रैक्टिस भी करनी है या नहीं? इस वीडियो को मैंने चार पार्ट में डिवाइड किया है। पहला पार्ट मेरा फेवरेट है और अगर फोर्थ पार्ट आपने मिस किया तो शायद आप इस वीडियो को पूरा समझ नहीं पाएंगे। चलिए देखते हैं detail के साथ। रॉन्ग प्रैक्टिस करोगे तो लाइफ टाइम प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और अगर राइट प्रैक्टिस किया तो बस कुछ दिन या महीनों तक ही करनी पड़ेगी। राइट प्रैक्टिस कैसे करनी है, इससे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि रॉन्ग प्रैक्टिस को आइडेंटिफाई करना और उसको अवॉइड करना। रॉन्ग प्रैक्टिस क्या होती है? जो आपको रिजल्ट नहीं देती है या बिना मतलब के आपका वैल्यूबल टाइम ले लेती है, जैसे कि मिरर के सामने प्रैक्टिस करना, लाउड रीडिंग करना, कोई मेडिसिन लेना जो ये क्लेम करती है कि इससे आपकी हकलाहट ठीक हो सकती है। एक्शन लेने से पहले और प्रैक्टिस करने से भी पहले सोचो, आप जो प्रैक्टिस कर रहे हैं क्या उससे आपको कोई रिजल्ट मिल रहा है या बस किसी ने बता दिया और आप उसको फॉलो करें बिना कोई क्वेश्चन पूछे। याद रखिए, रॉन्ग प्रैक्टिस करने से आपको लाइफ टाइम प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बट राइट प्रैक्टिस कैसे करना है चलो बताता हूँ। ये कहावत आपने बहुत बार सुनी होगी, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। पर क्या सच में प्रैक्टिस इंसान को परफेक्ट बनाती है? नहीं, बल्कि right practice makes man perfect, मतलब एक सही प्रैक्टिस आपका समय बचाएगी और आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगी, वो भी बहुत ही कम समय में। राइट प्रैक्टिस आइडेंटिफाई करने के तीन स्टेप होते हैं। पहला, नो your root causes, दूसरा सेल्फ टाइम एंड तीसरा एनालिसिस। रूट कॉज का मतलब प्रॉब्लम के अंदर की प्रॉब्लम। सोचो, एक आइसबर्ग है जिसका ऊपर का छोटा सा पार्ट दिखता है बट उसके नीचे बहुत सारा पार्ट पानी के अंदर है। Stammering वो हिस्सा है जो दुनिया में लोगों को दिखता है, बट उसके अलावा एक हमारे अंदर दुनिया है जो बस हमें पता है। Stammering का रूट कॉज दोस्तों आपके अंदर की दुनिया से आता है। For example, speed, fumbling, weird expression, ये लोग देख सकते हैं, पर जो लोग नहीं देख सकते हैं वो है आपका anxiety, self doubt, over thinking, past bad memory, जो बस आपको पता है। तो आपको आउटर और इनर इन दोनों रूट कॉज को देखना पड़ेगा। टॉपिक बहुत बड़ा है और काफ़ी कॉम्प्लेक्स भी। ये टॉपिक हम अपने ऑनलाइन training और वीडियो कोर्स में बहुत ही डिटेल में सिखाते हैं, पर डोंट वरी, अगर आपको आपका रूट कॉज अभी इसी वक्त चेक करना है वो भी फ्री में, तो बस आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा। हमारे Android app speak fluently ankushpare को ओपन करें और वहां पर knowledge test पर जाइए, जहां पर आपको फ्री में बहुत सारे टेस्ट मिलने वाली है। उसमें से टेस्ट योर रूट कॉज को सिलेक्ट करें। उस टेस्ट को देने के बाद आपको आपका रूट कॉज जरूर पता चलेगा। हमारे पास सोशल मीडिया के लिए टाइम है, स्कूल कॉलेज ऑफिस के लिए टाइम है, टीवी देखने के लिए टाइम है, यहाँ तक कि फ्रेंड्स और फैमिली से बात करने के लिए भी टाइम है, पर क्या हमारे पास खुद के लिए टाइम है, जिसे मैं सेल्फ टाइम बोलता हूँ? हम में से ज़्यादातर लोगों ने अपने प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यूट्यूब या फिर गूगल पर सर्च किया है और हमें ऐसा लगता है कि हमें वहाँ से एक अच्छा सॉल्यूशन मिल जाएगा। पर क्या आपने कभी यही सवाल खुद से पूछे हैं? क्या आपने कभी खुद को एक्सपर्ट मानकर उन्हीं सवालों को खुद से पूछने की कोशिश की है? शायद नहीं। और दोस्तों वही एक वजह है कि आपको आज भी stammering का प्रॉब्लम है और उसको कैसे सॉल्व करना है चलिए बताता हूँ। अपने आप के लिए थोड़ा सा समय निकालें, 15 मिनट या 30 मिनट, और अपने आप से सवाल पूछें। देखिए stammering कैसे ओवरकम हो सकती है। मेरी मानो तो किसी शांत जगह पर, जैसे कि गार्डन, वहां पर जाकर अपने stammering को कैसे ओवरकम कर सकते इसके बारे में खुद से सवाल पूछो। यकीन माने दोस्तों, मेरी stammering ओवरकम करने के पीछे सेल्फ टाइम का बहुत बड़ा हाथ है। आपके हर एक्शन के बाद खुद से फीडबैक लो, देखो कि आपने वहां पर क्या गलतियां की हैं, जिसे हम एक्शन आफ्टर एनालिसिस भी बोल सकते हैं। अपनी famous book can't hurt me में डेविड गॉगिंस, जो एक बहुत बड़े महान स्पोर्ट्समैन है, उन्होंने भी इस सीक्रेट को इस्तेमाल किया और वो आज दुनिया के सबसे मशहूर स्पोर्ट्समैन में से एक है। और आप भी इस सीक्रेट का इस्तेमाल करके अपने stammering को ओवरकम कर सकते हैं। एक सही प्रैक्टिस को आइडेंटिफाई करने के बाद अब चलते हैं थर्ड स्टेप पर, जो बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि वीडियो का टॉपिक है, क्या सच में प्रैक्टिस से stammering ओवरकम होती है? इसे थोड़ा अलग एंगल से देखते हैं। एक्चुअल में प्रैक्टिस मतलब क्या? क्या प्रैक्टिस का मतलब जो प्रैक्टिस आप घर पर अकेले में करते हैं या फिर बंद कमरे में करते हैं? अगर आप भी ये गलती कर रहे हैं तो थर्ड स्टेप को ध्यान से सुने। 99% लोग अकेले में स्टैमर नहीं करते, पर बाहर लोगों के सामने खुद को एक्सप्रेस नहीं कर पाते। अगर आपको इसका रीजन जानना है तो कमेंट करें। अगर आप घर पर अकेले में प्रैक्टिस करते हैं और रिजल्ट लोगों के सामने बाहर एक्सपेक्ट करते हैं तो बिल्कुल अपोजिट करते हैं। प्रैक्टिस कोई काम नहीं है, उसे एक इम्प्लीमेंटेशन की तरह देखो, घर पर हो या बाहर, इम्प्लीमेंटेशन और प्रैक्टिस इन दोनों को आपको एक जैसा ही देखना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अपने रूट कॉज के हिसाब से अपने प्रैक्टिस को 20 बाई 80 रूल में कन्वर्ट करो।
जैसे कि 20 परसेंट प्रैक्टिस टाइम और 80 percent implementation time. For example 30 minute अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो दो घंटा आपको इम्प्लीमेंटेशन करना है। दोस्तों इम्प्लीमेंटेशन का मतलब बोलना ही होता है, जो आपको अपने टेक्निक्स और रूट कॉज को ओवरकम करने के लिए करना है। रूट कॉज के हिसाब से थोड़ी सी प्रैक्टिस घर पर करनी है और ज़्यादा से ज़्यादा रियल लाइफ में इम्प्लीमेंटेशन करना है। ऐसा करने से बहुत जल्दी आपका रिजल्ट आ जाएगा, जो प्रैक्टिस को अपने डेली रूटीन से हटा देगा और आपको कभी भी अलग से प्रैक्टिस नहीं करनी पड़ेगी, जो आप वैसे भी बोल कर करते हैं। इससे हम अपने ऑनलाइन training और वीडियो कोर्स में काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। हमारे वीडियो कोर्स और ऑनलाइन training को ज्वाइन करने के लिए सभी इंपॉर्टेंट लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। फोर्थ पॉइंट आपके वीडियो को पूरा कर देगा और आपको आज से क्या करना है वो बताएगा और साथ में आपके हर क्वेश्चन का आंसर भी देगा। पहला क्वेश्चन, डेली प्रैक्टिस से हमारी stammering Overcome होगी? आंसर नहीं, 20% प्रैक्टिस और 80% इंप्लीमेंटेशन से होगी। दूसरा क्वेश्चन, stammering को ओवरकम करने के लिए क्या मुझे लाइफ टाइम प्रैक्टिस करनी पड़ेगी? आंसर नहीं। सबसे पहले आपको अपने रूट कॉज को आइडेंटिफाई करना है, उसे ओवरकम करना है और फिर आपको ज़्यादा से ज़्यादा इंप्लीमेंटेशन पर फोकस करना है। तीसरा क्वेश्चन, रिजल्ट आने के लिए हमें और कितने दिनों तक प्रैक्टिस करते रहना चाहिए? आंसर, मेरा अनुभव और हमारे क्लाइंट का अनुभव ये है कि आपको मिनिमम 18 डेज और मैक्सिमम 254 डेज लगते, जिसमें से 66 डेज में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट आ जाता है। चौथा क्वेश्चन, वीडियो एंड होने के बाद अभी मैं क्या करूं? आंसर, सबसे पहले हमारा Android app speak fluently ankushpare को इंस्टॉल करें, उसको ओपन करें और सबसे पहले फ्री knowledge test में जितने भी टेस्ट है उसको आप ट्राई करें। दूसरा, एप्लीकेशन में बहुत सारे फ्री courses है जैसे कि माइंडसेट, प्रैक्टिसेस, उसको आप चेक करें और उसको फॉलो करें। तीसरा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे training और वीडियो कोर्स के रिगार्डिंग लिंक मिलेगी, उस लिंक को आप सबमिट कीजिए। और चौथा, अगर आपको कोई भी हेल्प चाहिए तो आप हमें डायरेक्टली कॉल या फिर व्हाट्सएप कर सकते हैं। सारे के सारे डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए कमेंट करें। Thanks for watching.